मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कांकेर प्रवास के दौरान ऐतिहासिक गढ़िया पहाड़ लैब विविधता पार्क में व्यू पॉइंट का लोकार्पण किया। उन्होंने कहा कि नैसर्गिक और मनोरम सुंदरता से भरपूर गढ़िया पहाड़ जैसी ऐतिहासिक धरोहरों के लिए संरक्षण और संवर्धन के लिए राज्य सरकार सदैव तत्पर है। ऐसे ऐतिहासिक धरोहरों को पर्यटन की दृष्टि से भी बेहतर बनाया जाएगा। राज्य सरकार मनुष्य और वन के बीच संबंधों को जीवंत कर प्राकृतिक तंत्र के संतुलन के लिए प्रयास कर रही है। गौरतलब है कि कांकेर के गढ़िया पहाड़ को जैव विविधता पार्क के रूप में विकसित किया जा रहा है। प्राकृतिक सौंदर्य की दृष्टि से बेहद सुंदर कांकेर में ऐतिहासिक गढ़िया पहाड़ पर जिम्मेदारिन मटिहारिन माता का मंदिर स्थापित है। राजा धर्मदेव अपने परिवार तथा इष्ट देवी के साथ कांकेर गढ़िया पहाड़ पर उसे सुदृढ़ किले का रूप देकर निवास करने लगे थे। तो मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने ऐतिहासिक धरोहरों का निरीक्षण किया है। कांकेर प्रवास के दौरे पर थे और इसी दौरान गढ़िया पहाड़ जैव विविधता पार्क में व्यू पॉइंट का लोकार्पण किया है। उन्होंने कहा है कि नैसर्गिक और मनोरम सुंदरता से भरपूर गढ़िया पहाड़ जैसे ऐतिहासिक धरोहरों के लिए संरक्षण और संवर्धन के लिए राज्य सरकार सदैव तत्पर है। ऐसे ऐतिहासिक धरोहरों को पर्यटन की दृष्टि से भी बेहतर बनाया जाएगा। राज्य सरकार मनुष्य और वन के बीच संबंधों को जीवंत कर प्राकृतिक तंत्र के संतुलन के लिए प्रयास कर रही है। गौरतलब है कि कांकेर के गढ़िया पहाड़ को जैव विविधता पार्क के रूप में विकसित किया जा रहा है। प्राकृतिक सौंदर्य की दृष्टि से बेहद सुंदर कांकेर में ऐतिहासिक गढ़िया पहाड़ पर जिम्मेदारिन माटिहारिन माता का मंदिर स्थापित है। राजा धर्मदेव अपने परिवार तथा इष्ट देवी के साथ कांकेर गढ़िया पहाड़ पर उसे सुदृढ़ किले का रूप देकर निवास करने लगे थे।